जब भी आप कोई नया कैमरा बाई करने जा रहे हैं, आप किसी कैमरे को सिर्फ इस वजह से रिजेक्ट ना करें कि उसकी डायनामिक रेंज कम है। अगर मैं एग्जांपल दूं आपको, जैसे कि Canon E O S R P, ये एक लेटेस्ट mirrorless कैमरा है और काफ़ी एक्सपेंसिव ये कैमरा आपको मिलता है, लेकिन जो इसकी डायनामिक रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा कम है। हाईलाइट्स का मतलब ये है कि जो आपके ब्राइट एरियाज है आप उनके अंदर से डिटेल्स निकालने की कोशिश कर रहे हो, और शेडोज़ का मतलब ये है कि जो आपके डार्क एरियाज है आप उनको पुश करके उनके अंदर से डिटेल्स निकाल रहे हो। तो लैंडस्केप फोटोग्राफर की हमेशा ये कोशिश रहती है कि वो जो डार्क एरियाज हैं उसके डिटेल भी अच्छे से कैप्चर करे और जो ब्राइट एरियाज है उनके डिटेल भी वो अच्छे से कैप्चर करे। तो उसके लिए उन लोगों को एक ऐसा कैमरा चाहिए जिसकी डायनामिक रेंज काफ़ी ज़्यादा हाई हो। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि डायनामिक रेंज होती क्या है और क्या डायनामिक रेंज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जब भी आप एक कैमरा लेने जा रहे हैं या नहीं। इन सारे सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे अगर आपने ध्यान से इस वीडियो को एंड तक देखा तो। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए गाइस तो प्लीज़ चैनल के कंटेंट को चेकआउट करें, आपको काफ़ी सारे ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे, हर एक कैमरा के डिफरेंट कैमरा और लेंसेज के रिव्यू भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो वीडियो को आगे देखने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि एक लाइक तो दे ही दें। डायनामिक रेंज का मतलब ये होता है कि आपके इमेज के अंदर जो रेंज है ब्राइट एरियाज की और डार्क एरियाज की वो कितनी ज़्यादा है। अगर हम बात करें रेंज की, रेंज बेसिकली दो एक्सट्रीम्स को डिफाइन करती है, एक हाई साइड पे और एक लो साइड पे। तो ये जितना ज़्यादा होगा उतनी ही ज़्यादा आपके कैमरे की डायनामिक रेंज होगी। फोटोग्राफी के टर्म्स में ब्राइट एरियाज़ के अंदर कैमरा कितने डिटेल कैप्चर करता है और डार्क एरियाज़ के अंदर कैमरा कितने डिटेल कैप्चर करता है। तो जितने ज़्यादा कैमरा इन दोनों साइड पर डिटेल कैप्चर करेगा उतनी ज़्यादा उसकी डायनामिक रेंज होगी। तो जिन कैमरा की डायनामिक रेंज कम होती है वो ब्राइट और डार्क एरियाज़ में कम डिटेल कैप्चर करेगा। अगर मैं एग्जांपल दूं आपको, जैसे कि Canon E O S R P, ये एक लेटेस्ट mirrorless कैमरा है और काफ़ी एक्सपेंसिव ये कैमरा आपको मिलता है, लेकिन जो इसकी डायनामिक रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा कम है, सिर्फ ग्यारह पॉइंट दो ई वी इसकी डायनामिक रेंज आपको मिलती है। इसका मतलब ये है कि जब आप इस कैमरा से रॉ में फ़ोटो खींचोगे, let's say कि आपने हंड्रेड के I S O पे इससे रॉ में फ़ोटो को खींचा, तो जब आप हाईलाइट्स और शेडोज़ को पुश करोगे तो आपको इतने डिटेल्स नहीं मिलेंगे। हाईलाइट्स का मतलब ये है कि जो आपके ब्राइट एरियाज है आप उनके अंदर से डिटेल्स निकालने की कोशिश कर रहे हो, और शेडोज़ का मतलब ये है कि जो आपके डार्क एरियाज है आप उनको पुश करके उनके अंदर से डिटेल्स निकाल रहे हो। तो जब हम इमेज को एडिट करते हैं तो हम ये कोशिश करते हैं कि जो हमारे ब्राइट एरियाज है हम उनका एक्सपोजर कम करें, यानी कि हम हाईलाइट्स को थोड़ा सा कम करें और जो हमारी शेडोज़ हैं, शेडोज़ को हम बढ़ाएं तो शेडोज़ के अंदर यानी कि डार्क एरियाज़ के अंदर भी हमें डिटेल्स मिल जाएं और जो ब्राइट एरियाज़ है उसको हम थोड़ा सा एक्सपोजर कम करके उसके अंदर से भी डिटेल हम निकाल लें। तो जैसे कि Canon E O S R P है, उसकी डायनेमिक रेंज कम है तो उसमें हमें ये डिटेल्स कम मिलेंगे। लेकिन अगर मैं इसको कंपेयर करूँ जो कैनन का नया mirrorless कैमरा आया है Canon E O S R eight, तो उसमें हमें डायनेमिक रेंज मिलती है fourteen point seven E V की, तो यानी कि वो काफ़ी ज़्यादा है Canon E O S R P से। तो इस कैमरा से जब आप चैलेंजिंग लाइटिंग सिचुएशन में फ़ोटो को क्लिक करोगे और जब आप हाईलाइट्स को थोड़ा सा नीचे की तरफ पुश करोगे और शेडोज़ को ऊपर की तरफ बढ़ाओगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स इमेज में मिल जाएंगे। तो क्या आपको हमेशा ऐसा कैमरा बाई करना चाहिए जिसकी डायनेमिक रेंज ज़्यादा हो? ऐसा ज़रूरी नहीं है, ये डिपेंड करता है कि आप किस टाइप की फ़ोटोग्राफी करते हैं। अगर आप एक लैंडस्केप फोटोग्राफर हैं तो लैंडस्केप फोटोग्राफर की हमेशा ये कोशिश रहती है कि वो जो डार्क एरियाज़ हैं उसके डिटेल भी अच्छे से कैप्चर करे और जो ब्राइट एरियाज़ हैं उनके डिटेल भी वो अच्छे से कैप्चर करे। तो उसके लिए उन लोगों को एक ऐसा कैमरा चाहिए जिसकी डायनेमिक रेंज काफ़ी ज़्यादा हाई हो। तो उन लोगों के लिए हाई डायनेमिक रेंज वाला कैमरा एक परफेक्ट चॉइस रहेगा। लेकिन मान लीजिए कि आप एक पोर्ट्रेट फोटोग्राफर हैं या फिर आप स्टूडियो के अंदर फोटोग्राफी करते हैं, तो उस केस में आपके हाथ में है कि आप कितनी लाइट अपने सब्जेक्ट पे डालना चाहते हैं। स्टूडियो के अंदर तो आप लाइट को टोटली कंट्रोल कर सकते हैं, तो उस केस में आपके लिए डायनेमिक रेंज इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आप एक Canon E O S R P जैसे कैमरे से जिसकी की डायनेमिक रेंज काफ़ी कम है उससे भी बहुत ही बेहतरीन एकदम प्रोफेशनल फ़ोटोज़ ले सकते हो। और पोर्ट्रेट फोटोग्राफी में आपके लिए डायनेमिक रेंज इतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहती है, उसमें तो आपके लिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो आपका सब्जेक्ट है वो क्लियरली एक्सपोज हो और जो पीछे का बैकग्राउंड है वो अच्छे से ब्लर हो जाए। लेकिन लैंडस्केप फोटोग्राफर लाइट को कंट्रोल नहीं कर सकता, क्योंकि जब आप फील्ड में होते हैं तो आपके हाथ में नहीं है कि कितनी धूप निकल रही है, कब छाँव आ रही है, कब एकदम से बहुत ज़्यादा लाइट बढ़ जा रही है, कहाँ पे कितनी शेडोज़ पड़ रही है, आपके हाथ में कुछ भी नहीं है। तो उन लोगों के लिए तो हाई डायनेमिक रेंज वाले कैमरे एकदम मस्त हैं। जब भी आप कोई नया कैमरा बाई करने जा रहे हैं, आप किसी कैमरे को सिर्फ इस वजह से रिजेक्ट ना करें कि उसकी डायनेमिक रेंज कम है। कई बार हम दो कैमरा को कंपेयर करते हैं और किसी एक की डायनेमिक रेंज कम होती है तो हमें लगता है कि यार ये तो बेकार है, मैं इसको नहीं लूँगा, मैं जो कैमरा लूँगा वो एकदम हाई डायनेमिक रेंज वाला ही लूँगा। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर मैं बात करूँ Nikon D thirty four hundred camera की, उस कैमरा की डायनेमिक रेंज भी बहुत ज़्यादा हाई है, ऑलमोस्ट फोर्टीन ई वी उसकी डायनेमिक रेंज है। तो वो भी एक अच्छा कैमरा बन जाता है अगर आपको चैलेंजिंग लाइटिंग सिचुएशन में फ़ोटोज़ लेने हैं। लेकिन क्या वो Canon E O S R P से बेहतर कैमरा है?
नहीं, Canon E O S R P में आपको और भी बहुत ज़्यादा फीचर्स मिल जाती हैं। डायनेमिक रेंज ही सिर्फ ऐसी चीज़ नहीं है जिसके बेस पे आप डिसाइड करें कि मुझे कौन सा कैमरा लेना है। वो जो आपके रिक्वायरमेंट है उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि कौन सा कैमरा आपके लिए बेटर चॉइस रहेगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि डायनेमिक रेंज क्या होती है और डायनेमिक रेंज क्यों इम्पोर्टेंट है और किन लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है, और जब आप कैमरा खरीदने चाह रहे हैं तो कितना तवज्जो आपको देना है डायनेमिक रेंज को। वीडियो अच्छी लगी हो तो यार इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन बहुत ही कम लोग आपको बताएंगे और मैं चाहता हूँ ये इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। और मेरा कंटेंट अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ सपोर्ट करें, उससे मुझे और ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा ताकि आपके लिए ऐसा ही अच्छा अच्छा कंटेंट लेके मैं आ सकूँ।